36 के पूर मुख्यमंत्री और राजन्द गाउं लोकसभाज सीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार भुपेश बगेल ने चुनाव आयोग पर हमला बोलते हैं वे कहा कि जब लोग बैलेट पेपर से वोट करते थे तो चुनाव आयोग 24 घंटे के अंदर वोटिंग प्रतिशत का ड जारी कर देता था आज डिजिटल यूग में चुनाव आयोग आठ दस दिन बाद भी डेटा नहीं देता और जब देता है तो प्रतिशत 6 से 8 प्रतिशत बढ़ जाता है इसका मतलब है कि चुनाव आयोग पक्षपात्पुर्ण है बिल्कुस नहीं बात है जब आप मत पत्र वोट डालते थे 24 घंटे के अंदर में निर्वाचान आयोग टेवेंटी सी के सुची है उसको जारी कर देते थे सारे कितने वोट पड़े उसको जारी कर देते थे आज इलेक्टानी क्यूंग है और इलेक्टानी क्यूंग है आप कहते हैं मत गणना में ज्यादा समय लगेगा इसलिए हम बैलेट पेपर से नहीं कराते और आप जब इलेक्टानी क्यूंग है तो निर्वाचान आयोग एक एक सब्ता 10-10 दिन तक के आप वो कितने वोट किसको फाइदा पहुचाना जाते हैं पहली बार प्रहानमंत्री को नोटीज दिया गया वह भी जयपी नडड़ा को मतब रामलाल से चोड़ी का फ़स नुर्प पकड़ा गया तो आप प्रहानमंत्री बायान देते हैं और जयपी नड़ आप नोटीज देंगे यही शिती निर्वाचान आयो कि इदने दैनी सितित हमने पहली बार देखा है.